हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों आज हम लोग जानेंगे कि जो बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हैं यानी कि 2022 में परीक्षा देंगे वो कौन से बुक से तैयारी करें और Objective के लिए बेस्ट बुक क्या रहता है और सबसे ज़्यादा किस बुक से Objective क्वेश्चन पूछे जाते हैं और सब्जेक्टिव तो वहीं इसमें कवर करेंगे। तो आप लोग उन्हीं सब्जेक्ट वाइज अगर पढ़ते हैं, उन्हीं बुक को पढ़ते हैं तो आपकी बोर्ड एग्जाम में लगभग 95% ज़रूर आएगा बोर्ड एग्जाम में 100% गारंटी के साथ, अगर इन्हीं सब्जेक्ट को अगर पढ़ते हैं यानी कि बुक से तैयारी करते हैं तो। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि किस बुक से पढ़ें और किस बुक से नहीं। तो सबसे पहले बता देना चाहते हैं कि क्लास 10th और ट्वेल्थ, ट्वेल्थ दोनों के लिए है। तो पहला है कि एन सी ई आर टी को फॉलो ज़रूर करें, क्लास 10th के भी हो या क्लास 12th के लिए, कि क्योंकि एन सी ई आर टी से ही क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं और इसका लैंग्वेज जो होता है बहुत ही हार्ड होता है, ठीक। तो आप लोग अगर ये, ये भी पढ़, पढ़ने का प्रयास करें और देखिए ये 3 नंबर है कि भारती भवन बुक से पढ़े, ऑल Objective को याद जरूर कर लें, क्योंकि भारती भवन का लैंग्वेज थोड़ा अच्छा होता है, यानी कि पढ़ने में बहुत ही आपको समझ में आ जाता है भारती भवन का लैंग्वेज। तो ये ज़रूर, ये अगर ये भी नहीं पढ़ते हैं तो ये ज़रूर आपको पढ़ना चाहिए, यानी कि इसी से हमारे बोर्ड एग्जाम में बार-बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एन सी ई आर टी को फॉलो करते रहिए, एन सी ई आर टी से प्रश्न आते हैं, लेकिन भारती भवन में जो क्वेश्चन आ-, पूछता है यानी, यानी कि बोर्ड एग्जाम में पूछता है वो भारती भवन से ही पूछता है आपके बोर्ड एग्जाम में, यानी कि क्लास 10th और 12th दोनों के लिए। जो Objective के लिए है तो Objective के लिए क्लास 10th के लिए, सॉरी क्लास 12th के लिए ब्रिलियंट का बहुत ही म-, अच्छा बुक रहता है और Target Objective बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इसी से ही हमारे बोर्ड एग्जाम में बार-बार क्वेश्चन पूछा जाता है क्लास 12th के लिए। हम आपको दिखाएंगे कौन सा बुक है। और जो क्लास 10th के लिए है वो M B guide, M B D guide बहुत ही महत्वपूर्ण होता है क्लास 10th के लिए, ये बहुत ही अच्छा है क्लास 10th के लिए। अगर इन, अगर इन बुक से अगर अच्छे से तैयारी करते हैं तो आपको यानी कि आपकी बोर्ड एग्जाम में 95% यानी कि इससे अधिक हो, हो सकता है, यानी कि इसी बुक से बार-बार क्वेश्चन हमारे बोर्ड एग्जाम में दोहराया जाता है। तो चलिए उन बुक को अच्छे से देखते हैं। तो देखिए ये क्लास 10th के लिए है। देखिए MBD गाइड इस प्रकार से रहता है MBD गाइड। तो इन्हीं को आप लोग देखकर यानी कि इन्हीं को आप लोग खरीद कर तैयारी कर सकते हैं और, और भारती भवन सब्जेक्ट का आप लोग प्रैक्टिस करते रहिएगा, यानी कि बार-बार, यानी कि जिस सब्जेक्ट का मान लीजिए कि फर्स्ट नंबर सब्जेक्ट यानी कि कहने का मतलब है कि यानी कि फर्स्ट पार्ट अगर तैयारी हो गया है तो उन्हीं प्रश्नों को आप लोग यानी कि बार बार प्रैक्टिस करते रहिएगा, क्योंकि आपको प्रैक्टिस करने से याद भी हो जाता है कितने प्रश्न होते हैं। यानी कि कहने का मतलब है practice is the key of success, यानी कि हरदम सा प्रैक्टिस करते रहिएगा। और ट्वेल्थ के लिए दिखा दे, ये बुक सबसे महत्वपूर्ण रहता है। देखिए ये ट्वेल्थ के लिए है, B S C B Bihar secondary examination. देखिए यहाँ पे टारगेट Objective दिया है फिजिक्स के लिए। इसी प्रकार से केमिस्ट्री का भी मिलता है और सब्जेक्टिव का भी मिलता है, यानी Objective सब्जेक्टिव दोनों का मिलता है। तो सब्जेक्टिव के लिए आप जहाँ कोचिंग करते हैं उससे आप लोग तैयारी कर लीजिएगा। देखिए ये मैथमेटिक्स का है, ब्रिलियंट का। आप अगर टारगेट का गिनते हैं तो भी महत्वपूर्ण है, अगर ब्रिलियंट का गिनते हैं तो भी महत्वपूर्ण है, यानी कि दोनों अगर गिनते हैं तो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि इन प्रश्नों को आप लोग सही से याद कर लेते हैं तो आपकी board exam में एक भी प्रश्नोत्तर नहीं छूटेगा पूरे गारंटी के साथ। ये class 12th के भारती भवन का जो बुक है इस प्रकार से है, जो रसायन शास्त्र का है इस प्रकार से आपकी रहेगा। जो फिजिक्स का होता है वो ब्लू कलर का रहता है। अगर उन्हीं उन्हीं बुक से तैयारी करते हैं, यानी कि Objective क्वेश्चन पर आप लोग जरूर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि बोर्ड परीक्षा में खासकर Objective क्वेश्चन बहुत ही अधिक पूछे जा, जा रहे हैं। 50% Objective ही हमारे board exam में पूछे जा रहे हैं। तो इतना ही है, तो इतना ही आप लोग को बताना था। इन या इसे आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और एक जगह लिख कर भी तैयारी कर सकते हैं कि कौन-कौन से book से तैयारी करें। तो आप लोग इन, इन दोनों को भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, इन दोनों को। इससे आप लोग तैयारी भी करते हैं तो आपकी board exam में लगभग 95% आपकी board exam में इसी से ही प्रश्नोत्तर पूछे जाते हैं। तो इतना ही बताना था। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और चैनल से नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक शेयर जरूर करें ताकि उन्हें भी इस सूचना को प्राप्त कर सके और इससे देखकर तैयारी करते हैं तो उन्हें भी अच्छा रिजल्ट दे सके board exam में। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।